Friend Sociology with Dhruv Dixit channel में स्वागत है। 10 सितंबर, जी हाँ, आज विश्व आत्महत्या निरोध दिवस है। 10 सितंबर 2003 को W H O World Health Organization ने इसकी शुरुआत की थी और कुछ आंकड़े हैं जो बताते हैं कि आत्महत्या एक व्यापक समस्या बन गया है। दुनिया में हर घंटे में 80 लोग आत्महत्या करते हैं। 40 सेकंड में एक व्यक्ति आत्महत्या की ओर अग्रसर हो जाता है। ऐसा बताया गया है कि एक साल में सात लाख तीन हजार लोगों ने आत्महत्या की और प्रतिदिन 1927 लोग आत्महत्या करते हैं। मध्य प्रदेश भी अगर भारत की बात की जाए तो तीसरे नंबर पे है आत्महत्या के मामलों में। आत्महत्या के लिए इस बार मध्य प्रदेश सरकार द्वारा एक अभिनव प्रयोग किया गया है। स्कूल शिक्षा विभाग को जिम्मेदारी दी गई है। उनको ये कहा गया है कि आप अपने अध्ययन अध्यापन में बच्चों को आत्महत्या के विषय में जागरूक करेंगे, बच्चों को आत्महत्या के विषय में बताएँगे कि और इसके दुष्परिणाम से अवगत कराएँगे। क्योंकि देखा गया है कि मध्य प्रदेश में हाल के कुछ वर्षों से विद्यार्थी और महिलाएँ आत्महत्या की ओर सबसे ज़्यादा केस जो आ रहे हैं आत्महत्या के आ रहे हैं। अभी दो तीन दिन पहले की घटना है, एक परिवार की महिला अपने तीन बच्चों के साथ उसने आत्महत्या कर दी। कल एक व्यक्ति ने, जबलपुर में कल की घटना है, घर में था, रात में सोया, जब सवेरे लोग उठे तो देखा कि वो अपने पंखे से फंदे लगा के, साड़ी से फंदा लगा के मरा मिला गया। आए दिन कहीं ना कहीं कोई घटनाएँ घट रही हैं। रिजल्ट अच्छा नहीं आया, लड़की छत से कूद गई। भेड़ाघाट और जो यहाँ पे सतपुड़ा रेलवे ट्रैक है, ये जो है सुसाइड पॉइंट बन गए। अब ये स्थिति इसके पीछे क्या है? अलगाव, दुर्व्यवहार, नशा, कैरियर में असफलता, ये कुछ चीज़ें हैं जो कि युवाओं को प्रेरित कर रही हैं। 125 साल पहले प्रख्यात समाजशास्त्री इमाइल दुर्खीम ने अपनी पुस्तक ली सुसाइड में आत्महत्या का विवेचन किया था। आपने सांख्यिकी विश्लेषण के माध्यम से आत्महत्या के कारण, आत्महत्या के प्रकार, आत्महत्या के तरीकों की व्याख्या करने के साथ साथ बताया था। पहली बार बताया था दुर्खीम ने कि आत्महत्या एक सामाजिक कारण है, सामाजिक फैक्ट है, सोशल फैक्ट है। <clears throat> समाज का व्यक्ति पर इतना ज़्यादा दबाव बढ़ जाता है, व्यक्ति समाज के दबाव में इतना ज़्यादा घिर जाता है कि उसे लगता है कि अपनी आत्महत्या कर लो, या अर्थात समाज के दबाव के चलते व्यक्ति अपनी हत्या के लिए अग्रसर होता है, बाध्य होता है। दुर्खीम ने जो आत्महत्या के सिद्धांत की रचना की थी, आज से सवा सौ साल पहले दुर्खीम ने जो आत्महत्या के सिद्धांत रखे थे, आत्महत्या का सैद्धांतिक विश्लेषण जो किया था, तब औद्योगिकरण की शुरुआत हुई थी। उस समय औद्योगिकरण की शुरुआत हुई थी और उस वक्त कार्ल मार्क्स ने बहुत सही कहा था, उनकी एक थ्योरी है कार्ल मार्क्स की, थ्योरी ऑफ एलिनेशन। <coughs> उसने कहा था कि उद्योगों में काम करने के कारण व्यक्ति के संबंध जो है मशीनी हो जाते हैं, वो कह रहा था मशीनों के साथ काम करते करते व्यक्ति भी मशीन बन जाता है, उसके संबंध मानवीय भावनाएँ उसमें से समाप्त होकर उसमें मशीनी भावनाएँ आ जाती हैं, तो मशीनों के समान व्यवहार करने लगता है और इसलिए वो अलगाव की ओर बढ़ता है। उसी के आधार पर उसने थ्योरी ऑफ एलिनेशन की बात की थी और उसने कहा था कि धीरे धीरे जैसे जैसे औद्योगिकरण बढ़ेगा, समाज में एलिनेशन की बात आएगी, मजदूरों में, व्यक्तियों में समाज से अलग पृथक रहने की बात आएगी। और दुर्खीम ने भी इसी की बात की है कि अलगाव के कारण समाज का इतना ज़्यादा दबाव हो जाता है कि व्यक्ति समाज से अपने आप को अलग समझने लगता है या कभी-कभी समाज के प्रेशर में समाज व्यक्ति को अलग कर देता है। ये थ्योरी ऑफ एलिनेशन ही आत्महत्या के लिए जिम्मेदार है। तो तकनीकी विकास में बहुत कुछ बदल गया। आज 21वीं सदी औद्योगिकरण पूर्ण हो चुका है, काफ़ी एक्सट्रीम पे है और उसके साथ साथ तकनीक भी काफ़ी बढ़ गई है। इक्कीसवीं सदी औद्योगिकरण के साथ साथ तकनीक की सदी कहलाती है। तकनीकी विकास ने सब कुछ बदल दिया है। औद्योगिकरण के प्रारंभ में अगर हम बात करें, जब शुरुआत हुई थी अठारहवीं शताब्दी में के एंड में, जब औद्योगिकरण की शुरुआत हुई थी उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में हो रहा था जब, तो औद्योगिकरण के प्रारंभ में श्रम और कौशल का महत्व था। श्रम जिसके पास था वो महत्वपूर्ण था। श्रमिक के श्रम और को पूंजीपति अपने कौशल के कारण, जो पूंजीपति थे अपने पूंजी के कौशल के कारण श्रमिक के श्रम से अपने पूंजी का संग्रहण करते थे, नई नई फैक्ट्रियाँ बनाते थे। लेकिन 21वीं सदी में युवा, आज 21वीं सदी में सिनेरियो बदल गया है। आज का युवा जो है, यूथ जो है, अपने कौशल स्किल के बल पे पूंजी बना रहा है। देखिए पहले क्या था, पूंजीपति अपने कौशल से मजदूरों के श्रम से पूंजी बनाते थे, लेकिन आज का यूथ जो है अपने स्किल, अपने कौशल से पूंजी बना रहा है। आज का युवा जो है अपने तकनीकी कौशल को कंपनी को पैकेज के रूप में बेच रहा है। आईआईटी से निकले बच्चे, आईआईएम से निकले बच्चे, नीट से निकले बच्चे, मेडिकल से निकले बच्चे, अपना जो सीखते हैं, ज्ञान अर्जन करते हैं, जो कौशल उनके पास रहता है, उस कौशल को कैंपस सिलेक्शन में इंटरव्यू आता है, इंटरव्यू लेते हैं कैंपस में, अपने पैकेज के माध्यम से अपने कौशल को बेच रहे हैं। अर्थात 21वीं सदी में आत्महत्या के लिए दुर्खीम का जो सैद्धांतिक पक्ष तो जिम्मेदार है, इसके साथ ही साथ अब देखिए पूंजी भी जिम्मेदार हो रही है। आज आत्महत्या का एक प्रमुख छिपा हुआ कारण जो है पूंजी है, क्योंकि यूथ जो है अपने कौशल को बेच रहे हैं और जब कौशल को बेचते हैं उसका सही दाम नहीं मिलता है तो हताश होते हैं, उनमें अलगाव की भावना आती है। पूंजी जो है, पूंजी एक बहुत महत्वपूर्ण कारण एक छिपा हुआ है। दुर्खीम ने हालाँकि पूंजी की उतनी बात नहीं करी थी, लेकिन आज के सिनारियो में, आज के परिदृश्य में अगर हम देखें तो पूंजी ही आत्महत्या के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण कारक हो रहा है। आज पूंजी की हवस बढ़ती जा रही है, हर व्यक्ति अधिक से अधिक पूंजी जा रहा है। हजारपति लखपति बनना चाहता है, लखपति करोड़पति, करोड़पति अरबपति, अरबपति खरबपति, मतलब ये बढ़ती जा रही है आपकी, आप रुक नहीं रहे।
पूंजी के हवस, लालच में समाज में एक फैंटेसी बनती जा रही है। समाज जो है हमारा पूरा माया लोक और कल्पना लोक में फंस गया है। आकर्षक पैकेज का माया जाल जो है हमारी युवा पीढ़ी को फंसाता जा रहा है। उसमें जैसे मकड़ी अपने जाला बनाती है ना, उसमें खुद फंस जाती है। तो आज वही पूंजी के चक्कर में युवा अपने कौशल को बेच के वो जो आकर्षक पैकेज है, पाँच लाख का पैकेज, दस लाख का पैकेज, पच्चीस लाख का पैकेज, तीस लाख का पैकेज, पचास लाख का पैकेज, इस पैकेज के माया जाल में, पूंजी के माया जाल में वो फंसते जा रहे हैं। और आत्महत्या की इसलिए देखिए आज नई नई प्रवृत्तियाँ आ रही हैं, अद्यतन आयाम आ रहे हैं। आत्महत्या के बहुत से दुर्खीम में चर्चा की थी, लेकिन आज आप देखेंगे इक्कीसवीं सदी में आत्महत्या की नई प्रवृत्तियाँ, अद्यतन मॉडर्न आयाम विकसित हो रहे हैं। अब आत्महत्या को आप खंडात्मक विभाजन देख रहे हैं। आत्महत्या का खंड में अलग अलग खंडों में अगर अध्ययन करें तो अलग अलग खंडों में विभाजन देख रहा है। जैसे विद्यार्थियों द्वारा आत्महत्या, सिने स्टार्स, हीरो हीरोइन द्वारा आत्महत्या, कृषकों द्वारा आत्महत्या, पॉलिटिशियन द्वारा आत्महत्या, धर्म गुरुओं द्वारा आत्महत्या, कारपोरेट जगत द्वारा आत्महत्या। इन पे अपन थोड़ा चर्चा करेंगे अलग अलग। जैसे सबसे पहले शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश में विद्यार्थी और महिलाएं, गृहिणी गृहिणियां जो हैं, घरेलू महिलाएं आत्महत्या कर रही हैं। हम विद्यार्थियों से बात करते हैं। आज पेरेंट की सोच हो गई है बच्चों को ऊंची शिक्षा दिलाना। बच्चों को हर पेरेंट सोचता है कि मेरा बच्चा, मेरा बेटा बेटी इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, मैनेजमेंट गुरु बने। इस सब के लिए वो अपने खेत बेच रहे हैं, गांव के लोग कर्जा ले रहे हैं, एजुकेशन लोन ले रहे हैं, अपने मकान बेच रहे हैं, जमीन बेच रहे हैं, अपनी पूंजी दांव पे लगा के बच्चों को कोटा, दिल्ली, इलाहाबाद, विशाखापत्तनम, हैदराबाद, चेन्नई भेजते हैं। काहे के लिए? कोचिंग के लिए। और वहाँ जब बच्चा कोचिंग पढ़ने जाता है, लंबी फीस देता है और धीरे धीरे कोचिंग के मायाजाल में उसकी जो कोचिंग की मशीनी प्रक्रिया है उसमें फंस जाता है। कोचिंग की टाइमिंग शेड्यूल ऐसी है कि सवेरे से शाम तक मशीनी रूप से वहाँ कोचिंग होती है, अपने घर परिवार से अलग हो जाता है और उस कोचिंग में वहाँ पे जाता है। तो अगर आप देखें कोचिंग संस्थान जितने भी कोटा के कोचिंग इंस्टीट्यूट या दिल्ली के, विशाखापत्तनम के, पुणे के, सब कोचिंग संस्थानों के अगर सक्सेस रेट देखें तो तीन से चार परसेंट होती है। बड़े बड़े विज्ञापन आते हैं एल एन के, बंसल के, सबके, लेकिन वो तीन से चार परसेंट ही सक्सेस रेट है। और शेष जो नाइन्टी प्लस परसेंट वाले हैं, जो बाकी बचे हैं, वो अपने उपाधि डिग्री के लिए फिर बाद में अंततः जब सिलेक्शन नहीं होता है तो महंगे प्राइवेट संस्थानों में जाते हैं। अब पेरेंट्स की इच्छा पूर्ति के लिए गांव का बच्चा जब मेट्रो सिटी में जाता है तो वहाँ पढ़ने के साथ साथ कैंपस सिलेक्शन होता है और कैंपस सिलेक्शन में उसको सुनहरा पैकेज दिखाया जाता है। उस सुनहरे पैकेज में फंसकर परिवार से दूर होने लगता है। जब बच्चा वहाँ नौकरी करता है फिर धीरे धीरे उसके संबंधों में बिखराव आना शुरू होता है। <clears throat> नौकरी करता है, नौकरी में छुट्टी नहीं मिलती है, छुट्टी मिलती है तो सीमित मिलती है, रेल में रिजर्वेशन नहीं मिलता तो फ्लाइट से आता है और आता है दीपावली में आता है, छठ की पूजा करता है, दीपावली आता है, राखी आता है और त्योहारों में पूजा पाठ करके वो मुश्किल से वहाँ पे जब आता ना तो एक घंटे, दो घंटे, चार घंटे अपने परिवार के साथ रहता है, उसके बाद वो वापस चला जाता है। फिर धीरे धीरे उसका आना जाना बंद होता है। कभी माँ बाप उसके यहाँ जाते हैं, लेकिन वहाँ देखते हैं कि बच्चे के पास समय ही नहीं अपनी कंपनी से, तो धीरे धीरे माँ बाप का अपने बच्चों के साथ अलगाव होने लगता है, बच्चे माँ बाप से दूर होने लगते हैं। गाँव में, शहर में, छोटे छोटे शहर में, जो मध्यम श्रेणी के शहर हैं, वहाँ आज हालात ये है कि घर खाली पड़े हैं, घरों में किलकारी नहीं है, घरों में जाले लग रहे हैं। माँ बाप, बुजुर्ग माँ बाप अकेले रहते हैं क्योंकि वो अपनी पूंजी सारी अपने बच्चों पे खर्च कर चुके हैं और बच्चे से जो रिटर्न मिलना था वो रिटर्न नहीं मिलता, क्योंकि बच्चे ने तो पूना, बम्बई, दिल्ली, कलकत्ता, गुड़गांव, हैदराबाद, बेंगलोर में जो नौकरी पाई थी, वहाँ पूंजी के माया जाल में फंस के वो एक एक करोड़ के फ्लैट ले लेता है और उसकी जो सैलरी रहती है, सैलरी का फिफ्टी परसेंट उसमें जाने लगता है कि इसमें टैक्स के साथ साथ जो आपने लोन लिया है, बैंक ने लालच दिया था, कारपोरेट जगत ने लालच दिया था, लोन में जाना लगता है, तो बच्चे चिड़चिड़े होने लगते हैं। वहाँ शादी भी वहीं वो कर लेता है और शादी करने के साथ, शादी के साथ साथ वो जो शादी करता है तो अपने माँ बाप से वो बताता भरते हैं। माँ बाप की मजबूरी रहती है कि वो जानते हैं कि अगर मैंने लड़के की शादी नहीं की तो वो कर लेगा, तो मजबूरी में स्वीकृति दे देते हैं। और फिर जो पति पत्नी दोनों करते हैं उनके बीच में वहाँ पे वो होने लगता है, बिखराव आने लगता है, उनके बीच में टकराव आने लगता है। वो टकराव ऐसा आता है कि जब वो करते हैं तो वो पति अपना काम कर रहा है, पत्नी अपने काम कर रही है और घर में उनके बीच में टकराव होने लगता है। और कभी-कभी जब कंपनियों में एक और है कि पैकेज के चक्कर में स्थायी नौकरी नहीं करते, हमेशा कंपनियां बदलते हैं और कंपनियां बदलने पे जब छूटता है उनका जॉब तो उसमें टेंशन में आते हैं, शराब पीने लगते हैं और फिर वो आत्महत्या के अग्रसर करते हैं। वहीं उनके पेरेंट के साथ भी यही स्थिति है, पेरेंट्स भी परेशान हैं कि उनके बच्चे नहीं आ रहे और उनको अपना कर्ज उनने जो मकान बेच दिया था, अब उनके पास कुछ पूंजी नहीं बचती, तो वो भी धीरे धीरे। वहीं विद्यार्थियों में एक है कि वो जब नौकरी करते हैं, नौकरी के साथ साथ आजकल स्टार्टअप, भारत सरकार ने स्टार्टअप की बात की तो विद्यार्थियों का ग्रुप जो नए यूथ रहते हैं अपने टैलेंट से, अपने कौशल से वो स्टार्टअप बनाते हैं। लेकिन स्टार्टअप को शुरुआती सफलता ना मिलने के कारण उनमें धीरे धीरे एक वितृष्णा आने लगती है और वो अपने जीवन से मोह उनका भंग होने लगता है और वो देखिए आत्महत्या को रूप रखते हैं। दूसरा जो खंड है आप देखिए सिने अभिनेता। आज सिने अभिनेता जो हैं करोड़ों में खेल रहे हैं, उनका पैकेज करोड़ों का रहता है, लंबे लंबे उनके पास डिमांड रहती है, पंद्रह करोड़, बीस करोड़, पच्चीस करोड़। और ये जो पैसा आता है पूंजी के कारण वो उनके पास विभिन्न प्रकार की अपनी चर्चाएं आने लगती, उस विभिन्न चर्चाओं में पूंजीपति जो हैं फंसते चले जा रहे हैं। और जब ये फंसते चले जाते हैं, फिल्म अभिनेता जब उनकी एक फिल्म फ्लॉप होती है, अभी जो बायकॉट दौर चल रहा है इसमें देखिए सारे अभिनेता जो 20-20 करोड़ 25-25 करोड़ एक फ़िल्म का लेते हैं, वो धीरे धीरे उनमें आहत हो रही हैं, उनकी भावनाएँ, उनकी बोली, उनके बालचा से लग रहा है और यही स्थिति उनको आत्महत्या की ओर प्रेरित करती है। अभी तीन साल पहले कोरोना काल में 2020 में बिहार से आए एक लड़का सुशांत सिंह राजपूत, जिसने धोनी की बायोपिक में काम किया था, उसने इतनी कमाई कर ली थी चंद दिनों में ही कि चंद्रमा पे उसने रहने के लिए 18 करोड़ की ज़मीन खरीदी थी। और वो उसके पास पैसे की क्या कमी थी, लेकिन अति पैसे के कारण नशे का शिकार, अपनी गर्लफ्रेंड की बेवफाई से परेशान होने के कारण वो आत्महत्या करता है। अर्थात पूंजी यहाँ पे भी एक महत्वपूर्ण कारण है। पूंजी के कारण फ़िल्म स्टार भी सफलता को संभाल नहीं पा रहे और सफलता में इतने ज़्यादा लिप्त हो जाते हैं कि आत्महत्या की ओर बढ़ रहे हैं। तीसरा फैक्टर आप देखिए, किसान, कृषक। आज कृषक जो है, हमारे किसान जो हैं, वो नगद फ़सल, कैश क्रॉप पे ज़्यादा ध्यान करें, पारंपरिक फ़सलों की अपेक्षा कैश क्रॉप पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। अभी इस साल देखिए, लहसुन की बहुतायत हो गई, मूंग की दाल की बहुतायत हुई है मध्य प्रदेश में। लहसुन और मूंग इतना हुआ कि अब उसके रेट नहीं मिल रहे हैं। तो किसान ने लगा तो लिया लहसुन मूंग, लेकिन जब बिक नहीं रहा है तो उसको फेंक रहे हैं, वो कहीं ना कहीं उनके लिए नुकसानदेह है। और फिर वो कर्ज लेके बीज लेते हैं, खाद लेते हैं, कर्ज इतना ले लेते हैं, लेकिन जब फ़सल आती है, बम्पर स्टॉक आने पे जब उसका रिटर्न नहीं मिलता, जब उसका उतना रिटर्न नहीं मिलता है, तो फिर उसको वो मजबूरी में उनके पास आत्महत्या की ओर कदम बढ़ता है, क्योंकि जिससे उधार लिया था साहूकार अपना कर्ज माँगता है, कर्ज की रकम बढ़ती जा रही है, डिफॉल्टर हो रहे हैं, <clears throat> ऐसे में वो उनके पास और कुछ नहीं बनता, वो काय के लिए अग्रसर, अग्रसर होते हैं आत्महत्या की ओर। राजनेता, बहुत से पॉलिटिशियन अक्सर खबर आती है कि रात में उन्होंने गोली मार दी या फांसी पे लटक गए। पॉलिटिक्स में वो सफल नहीं हो पाते, धीरे धीरे वो अपेक्षाएँ रखते हैं कि मैं भी सांसद बन जाऊँ, विधायक बन जाऊँ, मंत्री बन जाऊँ, और कंपटीशन इतना ज़्यादा बढ़ रहा है राजनीति में कि जब सक्सेस नहीं मिलती है और उनका माया जाल इतना उनके पास में ग्रुप इतना हो जाता है, पैसे की हवस वहाँ भी रहती है कि मंत्री बनूँगा, ये करूँगा, पैसा कमाऊँगा, और जब टिकट नहीं मिलता है तो हताशा में वो भी आत्महत्या कर रहा है। एक और फैक्टर है बाबा धर्मगुरु। आज हमारे जो धर्मगुरु हैं इनका बहुत माया जाल है, <clears throat> video चल रहे हैं, सक्सेस हो रही है, भीड़ आ रही है, लेकिन कभी-कभी जब उनका मोह भंग होता है जनता का, जनता उनसे दूरी लेती है, तो फिर वो, वो भी पूंजी जब कम होना चाहिए तो वो भी आत्महत्या करते हैं। अभी तीन साल पहले ही इंदौर में एक नर्मदा भक्त हैं भैया जी महाराज, उन्होंने कुछ नहीं था, बहुत पैसा था, कोई कमी नहीं थी, लेकिन उस पैसे में ही उनके घर में पारिवारिक झगड़ा हुआ और महाराज जी ने गोली चला के आत्महत्या कर ली। उसकी इंक्वायरी चल रही है, हाईकोर्ट में केस चल रहा है अभी। एक और है कारपोरेट जगत। कारपोरेट जगत में भी पूंजी का माया जाल है। कुछ दिन, कुछ साल पहले ही coffee cafe day CCD, CCD के मालिक जो हैं उसने आत्महत्या कर ली। उसके पास कमी नहीं थी, सीसीडी बहुत अच्छा चल रहा है, कॉफ़ी कैफ़े डे जो है करोड़ों में चल रहा है, उसका टर्न ओवर ही टर्न ओवर ही जो साल का था बीस करोड़ से कम नहीं था, कोई कमी नहीं थी। लेकिन कहीं ना कहीं कारपोरेट जगत और व्यवसायिक गतिशीलता के चलते पैसा जो है पूंजी के कारण वो भी पूंजी को संभाल नहीं पाए और आत्महत्या करी। ऐसे कई आंकड़े आए दिन पेपरों में आते हैं। तो पूंजीवाद का ये जो है कैपिटलिस्टिक सोसाइटी का ये डिफंक्शन है, ये डिफंक्शन है कैपिटलिस्टिक सोसाइटी का। इसमें आज पैसा कमाने पर जोर दिया जा रहा है, पैसा कमाने पर बल दिया जा रहा है। टेक्नोलॉजी ड्रिवन जो है मैक्सिमम प्रॉफिट की बात करता है। टेक्नोलॉजी ड्रिवन के इस युग में मैक्सिमम प्रॉफिट के महत्व दिया जाता है, मैक्सिमम प्रॉफिट को महत्वपूर्ण माना जाता है, जिससे मानसिक स्थिरता धीरे धीरे हमारी खत्म होती जा रही है, मानसिक स्थिरता हमारी समाप्त हो रही है। आज व्यक्ति पैसा कमाने की मशीन बन गया है, आज व्यक्ति जो है पैसा कमाने की मशीन बन गया है। जैसे मशीन से पैसा निकलता है ना, एटीएम मशीन से, उसमें तो भरना पड़ता है, लेकिन व्यक्ति अब खुद पैसा कमाने के लिए मशीन बन गया और एटीएम बनता जा रहा है, जिससे हमारे संबंधों की स्थिरता खत्म हो गई, हमारे संबंधों में जो स्टेबिलिटी है वो समाप्त हो गई, संबंध हमारे स्थिर नहीं रहे। पूंजी पाने और एक असीमित लक्ष्य, एक असाध्य लक्ष्य पाने की जब हम बढ़ते हैं, उस ओर बढ़ते हैं, तो उसमें अगर हमको समय पे सफलता नहीं मिलती है, और हर आदमी चाहता है तत्काल सफलता मिले, तत्काल सफलता नहीं मिलती। जब उसमें समय लगता है तो उसमें धीरे धीरे व्यक्ति अपने को फेल्योर मानता है, असफल मानता है, और फेल्योर होने पे सामाजिक भय, समाज के दबाव के कारण वो धीरे धीरे आत्महत्या की ओर, अपने आत्महनन की ओर प्रेरित होने लगता है। इसलिए आज आप देखिए समाज में मनोरोगी बढ़ रहे हैं, मानसिक विक्षिप्तों की संख्या बढ़ रही है, पूंजी से संबंधों का बिखराव हो रहा है, पूंजी जो हमारे रिलेशन को डिस्ट्रॉय कर रही है, संबंधों में बिखराव हो रहा है, जिससे समाज में दो चीजें आज बढ़ रही हैं, समाज में तलाक भी बढ़ रहा है और आत्महत्या की दर में भी वृद्धि हो रही है। इन दोनों चीजों में वृद्धि हो रही है। पूंजी जो है धीरे धीरे हमारे संबंधों को विकृत कर रही है, बिखेर रही है, संबंध हमारे बिख रहे हैं, टूट रहे हैं। मैंने वैसे ही बताया कि बच्चे आजकल पढ़ने के लिए जाते हैं, कोचिंग में बाहर जाते हैं, तो दो साल तीन साल कोचिंग में रहते हैं, उसके बाद नौकरी पाते हैं चार साल, तो लगातार पाँच छः साल से घर से बाहर रहने के कारण उनके मानवीयता, उनके मानवीय संबंध, उनके संबंध समाप्त होते जाते हैं। और फिर जब नौकरी में आते हैं तो पैकेज के माया जाल में, कंपनी में इतने लिप्त हो जाते हैं कि वो धीरे धीरे अपने परिवार से दूर हो जाते हैं, उनके संबंधों में बिखराव हो जाता है। कोरोना पीरियड में हमने देखा कि <clears throat> parents बीमार पड़े थे यहाँ, लेकिन बच्चे नहीं आए। एक तो प्रतिबंध था और दूसरी बात जब आए भी तो आने के बाद जब वर्क, वर्क फ्रॉम होम हुआ, वर्क फ्रॉम होम में देखिए संबंधों में बिखराव आ रहा है। लोगों ने पहले इसको बहुत अच्छा ले गया, पूरा परिवार एक साथ एक टेबल में बैठ के खाना खा रहा है, एक साथ रह रहे हैं, लेकिन बच्चों के हाव भाव, बच्चों की एक्टिविटीज़ पे जब पेरेंट्स ने रोक लगाना शुरू करी, बच्चों को वो फ्रीडम जो वो अपने पुणे, बॉम्बे, बेंगलोर, हैदराबाद, अहमदाबाद में उनको मिलता है, जो स्वच्छंदता थी, वो स्वच्छंदता जब घर में नहीं मिली तो वो विरोध करने लगे और वापस जाने लगे। तो ये संबंधों के बिखराव के कारण आप देखिए तलाक पति पत्नी के बीच में भी एडजस्टमेंट नहीं हो रहा है, पति पत्नी के बीच में तनाव बढ़ रहे हैं, उन बढ़ते तनाव के कारण तलाक की स्थिति आती जा रही है और जो आत्महत्या में वृद्धि कर रही है। इसके लिए मूल कारण क्या है कि हमने अपने आदर्शों को भुला बैठे, हम अपने आदर्श भूल गए, मूल्यों को समाप्त कर दिया, नैतिकता हमारी खत्म हो गई, धन को हमने अनिवार्यता बना लिया है। धन हमारी जरूरत नहीं, आवश्यकता नहीं, हमने उसको अनिवार्यता, नेसेसिटी की जगह हमने उसको कंपलसरी कर लिया, अनिवार्यता कर लिया है। और ये सारी चीज़ों होने के कारण इन सबसे क्या हो रहा है कि धीरे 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 धन, आदर्श, मूल, नैतिकता, धन जो है अनिवार्यता थी हमारी, ये हमको कहीं ना कहीं हमारे संबंधों को खत्म कर रही है, समाज के दबाव में आ रहे हैं। इसलिए दुर्खीम ने जो कहा था, समाज के दबाव या समाज के प्रभाव में व्यक्ति आत्महत्या करता है, उसका एक हिडन कारण, एक छुपा हुआ फैक्टर जो है धन है, पूंजी है। पूंजी, पूंजीवाद के युग में जो पूंजीवादी समाज है, इसमें धन जो है इसने हमारे सारे संबंधों, हमारे सारे रिश्ते नातों को समाप्त कर दिया है। और एक बहुत पहले एक फिल्म आई थी महमूद की, सबसे उसमें था, उनका गाना ही था, सबसे बड़ा रुपया, ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। वो उसने कहा था माँ बाप ये सारे रिश्ते बेकार हैं, सबसे बड़ा रुपया। तो वास्तव में रुपया जो है, पूंजी जो है, वही सबसे बड़ा है। और पूंजी के चक्कर में हम इतने ज़्यादा लिप्त होते जा रहे हैं कि एक मशीनी तरह से हम व्यवहार करते हैं, मशीनी तरह से कार्य करते हैं और हमारे सारे संबंध समाप्त होते जा रहे हैं। और ये संबंध समाप्त हम जब होते हैं, हमारे संबंध समाप्त, जब हमारी सामाजिकता बिगड़ती है, सामाजिक नाते टूटते हैं, तो हम धीरे धीरे अवसाद में करते हैं, अलगाव की स्थिति में आते हैं, मानसिक तनाव में आने लगते हैं। अलगाव, मानसिक तनाव, परिवार से दूरी, हमको समझने वाला कोई नहीं मिलता, ना कोई समझाने वाला मिलता है, और हम धीरे धीरे समाज से दूर होते जाते हैं, अपने परिवार से अलग होते हैं जाते हैं, अपने रिश्तेदारों से दूर होते जाते हैं। और उनसे दूर होने के साथ साथ क्या होता है कि आत्महत्या की ओर अग्रसर होते हैं। यही कारण है कि आज जो है आत्महत्या की दर बढ़ती, निरंतर बढ़ती जा रही है कि दुनिया में हर घंटे में 80 लोग आत्महत्या कर रहे हैं, 21 लोग एक, एक मिनट में 21 लोग आत्महत्या की कोशिश करते हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि जब सम-, समाज के अंतर्गत जब 25 लोग आत्महत्या की कोशिश कर रहे होते हैं तो उनमें से उसी एक सेकंड में एक व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है। 40 सेकंड, मात्र 40 सेकंड में एक आत्महत्या होना, एक मिनट से भी कम समय लग रहा है। ये वर्ल्ड वाइड आंकड़े हैं जो सरकार के द्वारा घोषित किए गए हैं, डब्ल्यू एच ओ ने भी बताए हैं। इसलिए 10 सितंबर 2003 को डब्ल्यू एच ओ ने एक दिवस घोषित किया है, आत्महत्या निरोध दिवस, कि आत्महत्या को समझें, आत्महत्या के कारण को जानें, आत्महत्या के कारण होने वाले नुकसान नुकसानों को जानें, उसके दुष्परिणामों को जानें और आत्महत्या से बचने का प्रयास करें। अपने आसपास अगर आपके घर में, परिवार में, पड़ोस में, आपके परिचित में कोई अनमना रहने लगता है, अलगाव की स्थिति में रहने लगता है, दूर दूर रहने लगता है, चिड़चिड़ा रहने लगता है, बात बात में <clears throat> गुस्सा होता है, अलगाव की स्थिति में आता है, तो उसको आप समझने का प्रयास करें, उसको डांटे नहीं, उसको मानसिक रूप से समझाने का प्रयास करें, उसके साथ में अपनत्व की बात करें, उसके साथ में जुड़ें, क्योंकि ऐसा व्यक्ति धीरे धीरे नशे का शिकार होता है, नशे के शिकार में वो आत्मबोध होता जाता है और आत्महत्या की ओर प्रेरित होता है। बहुत से उदाहरण हैं। <clears throat> मेरे एक मित्र हैं, मेरे दो तीन मित्र हैं, उनके बेटे <clears throat> coaching करे, आईआईटी में हुए, कोई मैनेजमेंट आईआईएम से निकले, आईआईएम स्कॉलर, आईआईटी स्कॉलर्स हैं, अच्छी नौकरी लेके, लेकिन पूंजी के लालच में धीरे धीरे अब वो इतने फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं कि कंपनी उनको उतनी पूंजी नहीं दे रही है, पूंजी दी तत्काल छोड़ी नौकरी, दूसरी में गए, तीसरी में, अब नौकरी नहीं मिल रही, फ्रस्ट्रेशन में हो गए, ड्रग्स के शिकार हो गए। <clears throat> दूसरी चीज़, अच्छी गाँव का लड़का एक अच्छा खासा काम कर रहा था, लेकिन अच्छा खासा काम करते करते संगत में नशे का शिकार हो गया और नशे के शिकार में आए दिन वो अपने स्टाफ के साथ झगड़ा करता है। ये कई जगह पेपरों में आता है, समाचार पत्रों में आया है कि <clears throat> रोज झगड़े हो रहे हैं, कारपोरेट जगत में झगड़े हो रहे हैं, आत्महत्या किसान कर रहे हैं, विद्यार्थी कर रहे हैं, महिलाएँ कर रहे हैं, पूंजीपति कर रहे हैं, शिक्षक कर रहे हैं। तो ये क्या है? ये कहीं ना कहीं इन सब के परिप्रेक्ष्य में अगर इन खंडात्मक विभाजन में आत्महत्या का अगर हम देखें तो पूंजी कैपिटल ही सबसे महत्वपूर्ण है, जिसके कारण लोग आत्महत्या की ओर प्रेरित हो रहे हैं। दुर्खीम ने कहा था सामाजिक दबाव, सामाजिक दबाव पूंजी भी समाज का ही है, तो सामाजिक दबाव के चलते एक फैंटेसी, पूंजी की फैंटेसी, पूंजी के माया जाल में जो हम फंस गए हैं वो हमें आत्महत्या की ओर प्रेरित कर रहे हैं। आइए हम ध्यान दें कि हमारे आसपास के मगर माहौल में ऐसा है, परिवार के साथ रहें, परिवार के साथ मिलजुल के रहें, तो उससे हम आत्महत्या को रोक सकते हैं। आज के लिए इतना ही। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, आपको नई नई जानकारियाँ मिलेंगी। इस समाजशास्त्री सिद्धांत के तहत आपके साथ मैं रोज चर्चा में रहूँगा।